Hey everyone, welcome back. So guys, इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ कि 3ds max में flooring टाइल को कैसे क्रिएट करते हैं। एक्चुअली हमारे एक व्यूवर्स है, उनकी कमेंट्स थी मुझे कि मैं इसके ऊपर एक वीडियो बना के दिखाऊँ। वैसे मैं आपको बता देता हूँ कि इसके लिए एक फ्लोर जनरेटर करके एक छोटा सा software आता है, एक प्लगइन आता है, आप उसको भी यूज़ करते कर सकते हैं इसके लिए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। मैं आपको बता देता हूँ, मैंने यहाँ पे एक डोम लाइट लगा के रखा है, कैमरा लगा के रखा है और यहाँ के यहाँ पे एक vray प्लेन को मैंने यहाँ पे ड्राफ्ट करके रखा है। तो सबसे पहले हमें यहाँ से एक मटेरियल एडिटर में जाना है और एक मटेरियल को इसके ऊपर असाइन कर देना है। Then हमें यहाँ से डिफ्यूज स्लॉट में जाके यहाँ से क्लिक करके हमें जनरल टैब में आ जाना है और यहाँ पे एक मैप को अप्लाई कर देना है। आप सब यहाँ से नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको यहाँ पे एक टाइल्स करके एक मैप मिलेगा, इसको आपको यहाँ से ओपन कर देना है। जैसे आप उसको ओपन करेंगे आपको आप देख सकते हैं यहाँ पे स्लॉट में अप्लाई हो चुका है। Then आपको यहाँ से show shaded material in view port पर क्लिक करना है तो आपको यहाँ पे व्यू पोर्ट में भी ये शो हो जाएगा। अगर आपको यहाँ से इसको कंट्रोल करना है, इसकी टाइल की साइज़ को कम करना है या फिर इसके ये जो लाइंस आप देख सकते हो इसको आपको कम करना है, तो उसके लिए आपको यहाँ से एडवांस सेटिंग में जाना है। जैसे आप यहाँ से एडवांस सेटिंग में जाएंगे आपको यहाँ पे दो पैनल मिलेंगे, एक तो टाइल सेटअप है, एक तो ग्रुप सेटअप है। जो ग्रुप सेटअप आपका जो ब्लैक लाइन आप यहाँ पे देख रहे हो, ये जो आप यहाँ पे ब्लैक लाइन देख रहे हो ये उसका सेटअप है। आप इसकी थिकनेस को यहाँ से कम कर सकते हैं या फिर अगर आपको एक इसकी वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल टाइल को यहाँ से चेंज करना है तो आप इसको यहाँ से चेंज कर सकते हैं। मैं यहाँ से इसकी हॉरिजॉन्टल टाइल को यहाँ से चेंज कर देता हूँ और वर्टिकल टाइल को भी यहाँ से चेंज कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं हमारे टाइल यहाँ पे चेंज हो चुकी है। अगर आपको कोई और पैनल पैटर्न चाहिए तो आप यहाँ पे जाएंगे ऊपर, तो आपको यहाँ पे एक, कुछ प्रीसेट मिल जाएंगे। ये बाय डिफ़ॉल्ट ए वाला आता है तो आप यहाँ से इसको चेंज कर सकते हैं। कुछ प्रीसेट आपको यहाँ पे बने बनाए यहाँ पे मिल रहे हैं, तो आपको जो प्रीसेट चाहिए आप यहाँ से इसको यूज़ कर सकते हैं। या फिर आपको यहाँ पे कस्टम प्रीसेट बनाना है तो आप उसको भी बना सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ से जो बाय डिफ़ॉल्ट था उसके ऊपर ही हम बनाएंगे, जो स्क्वायर वाला था। तो आप देख सकते हैं जो लाइन आपको यहाँ पे दिख रही है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे थिकनेस है इसकी, तो हमें इसकी थिकनेस को यहाँ से कम करना है। तो आप यहाँ से ग्रुप सेटिंग में जाएंगे, आप इसकी यहाँ से पॉइंट जीरो फाइव थिकनेस को यहाँ से कम कर दीजिए। ये यहाँ पे लॉक्ड होता है तो आप, अगर आप किसी एक को चेंज करेंगे तो दोनों जगह पे चेंज होगा, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों जगह पे वो चेंज हो जाएगा। Then आप यहाँ पे एक नन देख रहे हो तो इसके ऊपर अगर आपको यहाँ पे टेक्सचर अप्लाई करना है तो आप यहाँ से इसको टेक्सचर को अप्लाई करना कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ से कैमरा व्यू में जाते हैं और एक यहाँ से रेंडरिंग को भी ऑन कर लेते हैं कि साथ साथ हमें दिखे कि क्या यहाँ पे चेंजेस कर रहे हैं। तो मैं यहाँ से थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेता हूँ, इसके साइज़ को भी हम यहाँ से थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं।
या फिर हम यहाँ से एक H D T V select कर लेते हैं। हम फिर से हमें यहाँ से इंटरेक्टिव रेंडरिंग को ऑन कर देना है। इसको मैं यहाँ से मिनिमाइज़ कर देता हूँ। इसे हम थोड़ा सा यहाँ से बड़ा कर लेते हैं। ओके गाइस, तो देख सकते हैं आप यहाँ पे हमारी इस तरीके की flooring हमें यहाँ पे मिल रही है, जो टाइल्स हमने यहाँ पे बनाई है तो इस तरीके के हमें यहाँ पे मिल रही है। अभी जो आप यहाँ पे लाइंस देख रहे हो, एक सिर्फ यहाँ पे ब्लैक कलर है और एक वाइट कलर है। तो भी मैं आपको थोड़ा सा यहाँ से बता देता हूँ कि इसके ऊपर हमें बम्प कैसे अप्लाई करना है। तो यहाँ से हम बैक चले जाएंगे और यहाँ पे आप नीचे जाएंगे मैप के अंदर, तो आपको यहाँ पे डिफ्यूज स्लॉट के ऊपर हमने एक टाइल्स का मैप हमने यहाँ पे अप्लाई करके रखा है। तो सबसे पहले आपको जो मैप सेट करना है, जो टाइल की साइज़ और ग्रुप की साइज़ सेट करनी है वो पहले सेट कर लीजिए। उसके बाद अगर आप इसको यहाँ से ड्रैग करेंगे बम्प में तो आपका ये सेम मैप यहाँ पे बम्प में अप्लाई हो जाएगा। मगर आपको ध्यान रखना है, इसको सिर्फ कॉपी करना है, इसको इंस्टेंस नहीं करना है। अगर आप इसको इंस्टेंस करेंगे तो जो आप टेक्सचर डिफ्यूज स्लॉट में लगाएंगे वही टेक्सचर आपका यहाँ पे बम्प में भी अप्लाई होगा। इसके लिए हम आपको यहाँ से सिर्फ कॉपी करना है ताकि आपका सिर्फ यहाँ पे बम्प में चेंज होगा। जैसे आप यहाँ पे बम्प में मैप को अप्लाई करेंगे तो आपको यहाँ पे एक थिकनेस आ जाएगी। जो यहाँ पे आप टाइल देख रहे हो वो टाइल आपका ऊपर आएगा और जो ब्लैक कलर है वो थोड़ा सा नीचे जाएगा। तो यहाँ से एक रियलिस्टिक जो टाइल होती है उसकी तरह आपको यहाँ पे एक थिकनेस आ जाएगी। अभी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि आपको यहाँ से टेक्सचर को कैसे अप्लाई करना है। वापस से आपको यहाँ पे डिफ्यूज स्लॉट में जो मैप आपने अप्लाई किया था उसके ऊपर जाना है। Then आप यहाँ से एडवांस कंट्रोल में जाएंगे तो आपको जो वाइट हमारा यहाँ पे टाइल है, जो वाइट कलर है, जो ऊपर वाला कलर है वो वाइट है और जो रूट्स का कलर है वो ब्लैक है। तो आपको क्या करना है, जो वाइट हमारा टेक्सचर यहाँ पे दिख रहे हो, टेक्सचर टेक्सचर सेटअप और ग्रुप सेटअप, तो आपको यहाँ पे टेक्सचर के ऊपर जो नन लिखा हुआ आ रहा है उसके ऊपर टाइल्स के ऊपर, सॉरी टेक्सचर सेटअप नहीं था, ये टाइल्स सेटअप था, जो टाइल्स लिखा हुआ आ रहा है उसको यहाँ पे नन पे ऊपर क्लिक करना है। Then आपको यहाँ से बिट मैप पे जाना है, ये वाला बिट मैप को आपको यहाँ से ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे एक विंडो ओपन हो गया आएगी, उसके ऊपर आप अपने जहाँ पे भी आपने मटेरियल रखा है, अपना टेक्सचर रखा है, उसको आप यहाँ से ओपन कर लीजिए। मैंने यहाँ पे एक टेक्सचर को डाउनलोड करके रखा था तो मैं यहाँ से इसको ओपन कर लेता हूँ। तो जैसे हम यहाँ पे ओपन करेंगे टेक्सचर को, आप देख सकते हैं हमारा टेक्सचर यहाँ पे अप्लाई हो जाता है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे टाइल का टेक्सचर को अप्लाई करना है।
अभी जो हमारा टेक्सचर यहाँ पे अप्लाई हुआ है उसके ऊपर हमें यहाँ पे कोई रिफ्लेक्शन नहीं आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से वापस से पेरेंट मटेरियल में जाएंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे रिफ्लेक्शन है, तो आप यहाँ से रिफ्लेक्शन को यहाँ से बढ़ा दीजिए। ये बिल्कुल ब्लैक था, इसके लिए हमें यहाँ पे रिफ्लेक्शन नहीं आया था, तो हमें यहाँ से इसका रिफ्लेक्शन थोड़ा सा बढ़ा देना है और इसका ग्लोसीनेस जो है इसको थोड़ा सा हम यहाँ से कम कर देंगे। तो आप देख सकते हैं एक, बिल्कुल रियलिस्टिक यहाँ पे एक टाइल का यहाँ पे लुक, लुक आ रहा है। तो अगर आपके पास यहाँ पे रिफ्लेक्शन मैप है तो आप यहाँ पे रिफ्लेक्शन मैप को भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे नीचे भी जाके आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। अगर आपके पास इसका रिफ्लेक्शन मैप है जो आपने टेक्सचर लगाया ऊपर, तो उसका सेम रिफ्लेक्शन मैप आप यहाँ पे ऐड कर दीजिए, तो और भी आपको यहाँ पे रियलिस्टिक लुक आएगा। या फिर आप इसको ऐसे भी चेक कर सकते हैं। तो इससे कुछ खास हमें यहाँ पे रिफ्लेक्शन नहीं आ रहा है, एक रियलिस्टिक नहीं मिल रहा है, तो हम फिलहाल के लिए ऐसा रखते हैं। तो ये सब चीज़ें थी यहाँ पे और flooring टाइल के लिए। एक सिंपल चीज़ हमने यहाँ पे की, यहाँ से मटेरियल अप्लाई कर दिया, एक प्लेन हमने ड्राफ्ट किया, उसके बाद हमने यहाँ पे मटेरियल अप्लाई कर दिया और यहाँ से जो है डिफ्यूज स्लॉट में जाके हमने यहाँ पे एक टाइल का मैप यहाँ पे अप्लाई किया है। तो आप देख सकते हैं टाइल का मैप यहाँ पे जो हिसाब से आपको टाइल चाहिए आप यहाँ से इसको कंट्रोल कर सकते हैं। इसका ग्रूट का साइज़ भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो जो साइज़ का आपको यहाँ पे टाइल चाहिए वो टाइल आप यहाँ से चेंज कर लीजिए और इसका टेक्सचर आप यहाँ से अप्लाई कर दीजिए। टाइल सेटअप में जाके आप टाइल को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे और भी कुछ यहाँ पे पैरामीटर्स है, तो हमें इसके अंदर जाने की, इतने डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है। हमें यहाँ से टाइल से मतलब है, तो टाइल हमें यहाँ पे मिल गई है। और एक गुड साइज आप गुड साइज जो है आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। ओके गाइस, इसी तरीके से आपको जो है अपने सीन में flooring की टाइल्स को यहाँ पे अप्लाई करना है। जो आपको मैंने मेथड बताई है उस तरीके से आप यूज़ कीजिए, यही इसका तरीका है। अगर आपको और भी एडवांस में चाहिए तो आप एक प्लगइन आता है उसको डाउनलोड कर लीजिए फ्लोर जनरेटर करके, उससे भी आपको काफ़ी अच्छी यहाँ पे जो है अलग-अलग टाइप का यहाँ पे प्रीसेट मिल जाता है। तो आप वन क्लिक, क्लिक में उसको यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। ऑलराइट गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और शेयर कीजिए दोस्तों के साथ, और चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर दीजिए। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank for watching my video.